अब हमें इसकी कोटिंग के लिए एक बेसन का मिक्स्टर तयार करना है जिसके लिए हम बेसन लेंगे एक कप, नमक एड़ करेंगे स्वादनुसर, हल्दी पाउडर एक चोटाई छोटा चमच और तीन से चार चुटकी सोडा इसमें आड़ करके इसमें जरूरत के हिसाब से पानी आड़ करते जाएंगे और मीडियम कंसिस्टनसी का मिक्स्टर बना लेंगे अब एक बरतन में हाई फ्लेम पर खाने का तेल गरम होने के लिए रख देंगे और तेल गरम हो जाने पर हमारे स्टफिंग करके रखी हुए ब्रेट्स को बेसन के मिक्स्टर में कोट करके तेल में आड़ करते जाएंगे और दूनों तरफ से हलका गुल्डन कलर आने तेक फ्राइ करके इसे निकाल लेंगे हमारे ब्रेट्स पकोड़ा सर्विंग के लिए तैयार है